क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। चलो तो कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम अमीर है, मेरा ताल्लुक़ एक मिडल क्लास फैमिली से था और हमारा घराना बहुत मजहबी था। हम दादा दादी के साथ घर की दूसरी मंजिल में रहते थे। ग्राउंड फ्लोर पर गिराज बना हुआ था और पहली मंजिल पर चाचा चाची की फैमिली रहती थी। दाद और दादी हमारे साथ दूसरी मंजिल पर इसलिए शिफ्ट हुए थे क्योंकि नीचे वाले दोनों पोर्शन बिल्कुल बंद थे, वहाँ ना हुआ आती थी और न ही धूप। तो दाद और दादी ने तो गर्मियों की शामों में चाय भी खल्ली फ़ज़ा में पीनी होती थी और सर्दियों की धूप में भी बैठना होता था। मेरे बाबा बा बहुत उसूल पसंद थे और हमारे घर के तकरीबन सभी फैसले उनकी रजामंदी से तय पाए जाते थे। मैं अपने वालदीन की अकलौती बेटी थी, जबकि सुबहान चाचू का अकलौता बेटा था। सुबहान उम्र में मुझसे एक साल छोटा था और हम दोनों ही घर के लाडले थे। हमारी हर फरमाइश झट से पूरी की जाती थी। हम शुरू से एक ही स्कूल और एक ही कॉलेज में साथ ही पढ़े थे, मगर सुबहान पढ़ाई में मुझसे ज़्यादा अच्छा था। अगर मैं अपनी क्लास में सेकंड आती थी तो सुबहान फर्स्ट आता था, मगर चाचू ने हम में कभी भी फ़र्क नहीं किया था। उनके लिए यही बहुत था कि हमारी क्लास में हमारी पोजीशन अच्छी आती थी। चाचू और बाबा का अपना बिजनेस था और दोनों मिलकर काम किया करते थे। बाबा हम सबको नमाज और रोज़े की सख्ती से पाबंदी करवाया करते थे और रात के खाने पर सबसे नमाज का भी लाजमी पूछा करते थे। हम रहते तो बेशक अलग अलग पोर्शन में थे, मगर रात का खा न सब अकठे मिल बैठकर खाया करते थे और रमज़ान के महीने में हमारी अफ्तारी भी अकठे ही हुआ करती थी। रमज़ान के महीने में बाबा की सख्ती इस हद तक होती थी कि घर में किसी के मोबाइल तक की आवाज़ भी न आती थी और अशा पढ़ते साथ ही सब अपने अपने कमरों में सोने के लिए चले जाया करते और सहरी के बाद सोने की इजाज़त न थी। नमाज के बाद कुरान मजीद की तलावत की जाती और इसके बाद में और सुबहान अपनी अपनी किताबें खोल कर बैठ जाते। मैं इस वक्त सेकंड ईयर में थी और सुबहान फर्स्ट ईयर में, जब बाबा और चाचू ने मिलकर मेरा और सुबहान का रिश्ता तय कर दिया और बाबा ने यह फैसला किया कि जैसे ही हमारी तालीम मुकम्मल हो तो नहायत सादगी से निकाह पढ़ा दिया जाए और मुझे एक पोर्शन से दूसरे पोर्शन में खामोश से शिफ्ट कर दिया जाए। लेकिन इस रिश्ते से हम दोनों बच्चे राज़ी न थे, मगर बाबा के सामने किसी में इतनी हिम्मत न थी कि इनकार ही कर सके, इसलिए हम दोनों ही खामोश थे। सुबहान ने जैसे ही सेकंड ईयर की पढ़ाई मुकम्मल की तो इसने बाबा से कहे कर कनाडा जाने की ज़िद की। बाबा भी आसानी से मान गए, क्योंकि वो चाहते थे कि सुबहान बिजनेस के नए आइडिया लेकर उनके और चाचू के बिजनेस को मज़ीद फैलाए।
उसलिए वो अपनी बाकी तालीम मकम्मल करने के लिए कनाडा की तरफ रवाना हो गया और मैंने सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया, क्योंकि मुझे तो बाहर जाकर पढ़ने का कोई शौक़ नहीं था। न जाने हमें एक हद में रहकर हर तरह की आज़ादी दे रखी थी और हमने कभी उसका कोई नाजायज़ फ़ायदा भी नहीं उठाया था और बाबा को इसी बात का हमेशा गुरूर भी था। और बाबा की तो जैसे सुबहान मेरा रिश्ता तय करने के बाद से तो उनकी जैसे सारी जिम्मेदारियां ही पूरी हो गई थीं और चाची की भी कभी जरात नहीं हुई थी कि वो भी बाबा के किसी भी फैसले के खिलाफ जाते, वो हर फैसले पर खामोशी से सर झुका लेती थीं। सुबहान को कनाडा गए दो साल हो चुके थे और वो बुलानागा बाबा और चाचू को फ़ोन करके अपनी रूटीन और पढ़ाई के मुतालिक बताया करता था और मेरी भी कभी कभार इससे बातचीत हो जाया करती थी। हम एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त थे, हमें शादी से इख्तिलाफ। दोस्तों, अगर आप ये कहानी आगे भी सुनना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।